जय हिंद, Ram Ram. तो अगर कोई बहुत दिन से रनिंग कर रहा है, उसकी सांस फूलने की समस्या अभी भी नहीं गई है, तो आज ये पांच तरीके हम बता रहे हैं जैसे सांस फूलने की समस्या बहुत हद तक कम हो जाएगी, खत्म तो नहीं होगी लेकिन कम हो जाएगी। और जो भी आपको वीडियो चाहिए आप कमेंट कर सकते हो। सबसे पहली बात हम करेंगे कि लेमन वाटर मतलब कि नींबू और पानी, इसका सेवन करना है सुबह सुबह। उससे क्या होगा ये समझो, जो आपका म्यूकस होता है या बलगम होता है वो थिक हो जाता है, जिसकी वजह से आपको सांस लेने में दिक्कत होती है, या फिर आपकी एयरवेज जो होती है उनमें इन्फेक्शन आ जाता है। इन्फेक्शन का मतलब ये होता है, देखो तुम लोग आज जब दौड़ते हो तो प्रदूषण भी है और धुआं भी है, सारी चीज़ें, गाड़ियों से जो धुआं निकल रहा है वो भी है, कहीं आग जल रही, कुछ जल रहा है, कूड़ा जल रहा है, तो उन सबका कहाँ जा रहा है, आपकी एयरवेज में ही जा रहा है, तो उनमें इन्फेक्शन हो जाता है या फिर एक तरीके से कहें वो इन्फेक्टेड हो जाते हैं इन सब चीज़ों से। तो जब नींबू पानी पीते हो तो ये सारी चीज़ों से आप फ्री हो जाते हो, जिससे आपकी एयरवेज क्लीन होती है, तो आपको सांस लेने में बहुत आसानी रहती। दूसरी चीज़, अगर आपको बहुत ज़्यादा ब्रीदिंग इश्यूज हो रहे हैं तो कुछ दिन के लिए डेयरी प्रोडक्ट आप बंद कर सकते हो। डेयरी प्रोडक्ट में दूध, दही, पनीर, ये तीन चीज़ें। हाई फैट जो कंज्यूम करते हैं फूड, जिनमें हाई फूड कंटेंट होता है, सॉरी हाई फैट होता है, उसको आपको कम कर देना है। दूध, दही, पनीर, इन तीनों चीज़ों को तीन से पाँच दिन के लिए, हमेशा के लिए नहीं बोल रहे हैं, तीन से पाँच दिन के लिए इनको बंद कर दो या कम कर दो, जिससे कि देखो जब ज़्यादा आप सैचुरेटेड, देखो फैट जो होता है वो आपके लिए अच्छा है लेकिन एक लिमिट तक, और वो बहुत तरीके के फैट होते हैं जो आपकी बॉडी के लिए हेल्पफुल होते हैं, लेकिन ये दूध, दही, पनीर से फैट मिलता है ये बहुत ज़्यादा आपकी बॉडी नहीं एब्जॉर्ब कर सकती है, क्योंकि ये फिर आपका जो लोड आएगा वो आएगा आपकी हार्ट की आर्टरीज पे। तो आपको क्या करना है, फैट वाले फूड जो है उनको कम कर देना, खत्म नहीं करना, कम कर देना है। तीसरी चीज़ हम यहाँ पे बात करेंगे गार्लिक। आप डेली अपने फूड में यार गार्लिक का इस्तेमाल करना चालू कर दो। अब गार्लिक का इस्तेमाल कैसे होगा, एक दो जो कली आती है गार्लिक की वो आप भून के भी खा सकते हो, बहुत टेस्टी लगती है, खाने में भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब इससे क्या होगा, देखो गार्लिक जो होता है उसमें होते हैं एंटीऑक्सीडेंट, जो अंदर जो अपने अंदर रासायनिक क्रियाएं होती हैं ना, उससे हमारे ऑर्गन्स में भी प्रॉब्लम आती है, तो उसको ठीक करने के लिए आप गार्लिक खा सकते हो डेली बेसिस पे, दो से तीन जो कलियाँ आती हैं उसकी। अगली अगर हम बात करें तो पानी, यार पानी बहुत ज़रूरी है भैया मेरे। पानी मतलब आप बात बोलो तो 65 टू 80% बॉडी में पानी ही है। आपकी मसल्स हो गई, आपके लीवर, हार्ट, सबके लिए पानी इंपॉर्टेंट है। तो जब आप पानी कम पीते हो तो आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बहुत स्लो हो जाता है। मतलब कि आपकी जो जितना भी आपकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेट हो रहा है, ऑक्सीजन जा रहा है जिसके माध्यम से, तो वो बहुत कम हो जाता है, जिससे कि आपको Breathing Problem या फटीग ये सब चीज़ें होने लगती हैं। तो फिर पानी का जो कंजप्शन है उसको बढ़ा दो। और आखिरी बात अगर हम यहाँ पे करें तो एक योगासन, अनुलोम विलोम कर लो, या फिर छोड़ो अनुलोम विलोम छोड़ो, ये सब छोड़ो, तुम क्या करो बेली ब्रीदिंग करो। जब भी रनिंग कर लेते हो, कंप्लीट कर लेते हो, एक प्लेन सरफेस पे बैठो, ब्रीद अंदर मतलब सांस अंदर की तरफ पूरी तरीके से और पूरी तरीके से सांस बाहर छोड़ो। इसको आप दो से पाँच बार परफॉर्म करो, तीन से चार सेट में, और आपको ये पांचों पॉइंट जैसे जैसे आप फॉलो करते जाओगे आपकी जो सांस फूलने की समस्या है वो बहुत हद तक कम होती जाएगी। ये मेरा वादा है और आप ये करके जरूर देखना, तब आपको इसके रिजल्ट्स समझ में आएंगे। तो आज के वीडियो को यही खत्म करते हैं, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।